नमस्कार, मैं हूं अमित। और दोस्तों जैसे कि हम जानते हैं कि Flipkart और Amazon पे सेल चल रहा है और जो प्राइसिंग हमें देखने को मिल रहा है दोस्तों अभी smartphone पर लगभग यही प्राइसिंग हमें दिवाली तक भी देखने को मिलने वाला है। हो सकता है कुछ 200, 500, 1000 रुपये का डिफरेंस हो जाए प्राइसिंग में, लेकिन हाँ लगभग आपको यही प्राइसिंग देखने को मिलेगा। तो अभी तक आपने smartphone नहीं खरीदा है दोस्तों तो टेंशन लेने की बात नहीं है, आगे भी आप लगभग इसी प्राइस में smartphone को खरीद पाएंगे। दोस्तों आज की इस वीडियो हम बात करने वाले हैं top 3 best smartphones की, जो कि आप खरीद सकते हैं under 12,000 रुपीज़ की प्राइस में। और ये तीनों ही दोस्तों एक 5G phone होने वाले हैं। तो अगर आपका बजट 10 से लेकर 12,000 रुपये के बीच में है तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा, इसीलिए बने रहिएगा हमारे साथ इस वीडियो में। दोस्तों जिन भी smartphone की हम बात करेंगे आज की इस वीडियो में, इन सभी की लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन मिल जाएंगे, वहाँ पर जाकर आप इनकी करंट प्राइसिंग और ऑफर को चेक कर सकते हैं। ज़्यादा टाइम खराब नहीं करते हैं, स्टार्ट करते हैं सीधा नंबर 3 के साथ। और नंबर 3 पे है दोस्तों सैमसंग की तरफ से सैमसंग गैलेक्सी M14 या फिर F14 5G की मैं बात कर रहा हूँ। एक्चुअल प्राइसिंग दोस्तों इन दोनों ही phones का लगभग 14,500 रुपये के आसपास आपको मिलता है, लेकिन अभी दोस्तों ये डिवाइस हमें देखने को मिल रहे हैं 11,990 रुपये प्राइस में। और वहाँ पर भी हमें 1500 रुपये का दोस्तों इंस्टेंट डिस्काउंट मिल जाता है कार्ड के थ्रू, मतलब बैंक ऑफर। तो इस phone को हम 10,500 रुपये की प्राइस में ले सकते हैं, चाहे फिर मैं F14 की बात कर रहा हूँ, चाहे फिर बात कर रहा हूँ M14 की, जो भी आपको पसंद हो। हालांकि फीचर्स में कोई भी डिफरेंस आपको यहाँ पे देखने को नहीं मिलता है। सबसे पहले आपको बता दूं दोस्तों, यह बनाता है एक्सिनोस के 1330 चिपसेट के साथ में, जो कि नो डाउट बहुत ही अच्छा परफॉर्म करता है। इस चिपसेट को दोस्तों हमने सैमसंग की A14 में भी टेस्ट किया है, लगभग 4 लाख से ऊपर के में बेंचमार्क स्कोर देखने को मिल जाते हैं। जनरल यूजर्स के लिए तो ये चिपसेट ठीक है, इनफैक्ट आप यहाँ पे कैजुअल गेमिंग भी कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे हमें 12 5G band का सपोर्ट देखने को मिल जाता है, तो हाँ 5G भी काफ़ी अच्छे से काम कर लेता है। Phone का डिज़ाइन भी अच्छा है दोस्तों। बात कर रहा हूँ बैटरी की, तो 6000 mAh का यहाँ पे बैटरी दिया गया है। कैमरा दोस्तों 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर है और ये काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर लेता है। अगर मैं बात कर रहा हूँ डिस्प्ले की, तो एक IPS panel 90 Hz के स्क्रीन रिफ्रेश रेट के साथ में आपको देखने को मिल जाता है। और साथ ही दोस्तों यहाँ पर हमें नॉक सिक्योरिटी और सिक्योर फोल्डर जैसे ऑप्शन भी देखने को मिल जाते हैं। तो नो डाउट एक कंप्लीट पैकेज है सैमसंग की तरफ से, आप इन्हें कंसिडर कर सकते हैं दोस्तों under 12,000 रुपीज़ की प्राइस में। और आज की लिस्ट में ये आ रहे हैं नंबर 3 की पोजीशन पर। नंबर 2 की बात कर रहे हैं दोस्तों, तो ये आता है Redmi की तरफ से। मैं बात कर रहा हूँ Redmi 12 5G की। दोस्तों Redmi की तरफ से सिर्फ एक ही phone है इस सीजन में जो कि अच्छा phone है, जिसको कि आप कंसिडर कर सकते हैं, और ये Redmi 12 5G है। प्राइसिंग आपको मिलता था दोस्तों पहले लगभग 13,000 रुपये, 12,999 रुपये, लेकिन अब इसका प्राइस है 11,999 रुपये। और यहाँ पर भी आपको 1,000 रुपये का बैंक ऑफर मिल जाता है, तो 10,999 रुपये यानी कि 11,000 रुपये की प्राइस में आप इस डिवाइस को ले सकते हैं। और हाँ, इस प्राइस के हिसाब से दोस्तों डेफिनेटली ये बहुत ही कमाल का डिवाइस है। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं दोस्तों डिज़ाइन के साथ में। तो रियर डिज़ाइन आप देख सकते हैं, ये हमें मिलता है ग्लास बिल्ड के साथ में, और इसका जो स्क्रीन साइज है ना दोस्तों ये काफ़ी बड़ा है, 6.78 इंचेस का। तो व्यूइंग एक्सपीरियंस तो दोस्तों अच्छा हो ही जाता है, लेकिन बड़ा होने के साथ दोस्तों ये वाइड नहीं है, मतलब यहाँ पर आपको थोड़ा सा लेंथ ज़्यादा देखने को मिलेगा डिस्प्ले का, तो इसकी वजह से जो ग्रिप है ना phone का वो भी आपको अच्छा देखने को मिल रहा है। यहाँ पर हमें 90 हर्ट्ज़ का स्क्रीन रिफ्रेश रेट देखने को मिल जाता है, तो ये काफ़ी स्मूथ भी है।
बात कर रहा हूं दोस्तों यहाँ पे परफॉर्मेंस की, तो स्नैपड्रैगन 4 जनरेशन 2 चिपसेट के साथ में ये काम करता है और नो डाउट दोस्तों 12,000 रुपये से नीचे की प्राइस में ये सबसे अच्छा चिपसेट है जो कि आप अभी के टाइम पे कंसिडर कर सकते हैं दोस्तों। यहाँ पर भी हमें लगभग 4 लाख से ऊपर के बेंचमार्क स्कोर देखने को मिल जाते हैं। ये जनरल टास्क तो ईजिली हैंडल कर लेता है दोस्तों, आप गेमिंग भी काफ़ी अच्छी खासी कर सकते हैं। तो हाँ, परफॉर्मेंस के लिए भी ये phone दोस्तों काफ़ी आगे निकल जाता है। अगर मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पर कैमरा की, तो 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर है दोस्तों, ये भी अच्छा खासा परफॉर्म कर लेता है। इसका कंपैरिजन हमने दोस्तों Realme के Narzo 60X से किया था, तो कुछ कैमरा इमेजेस आप देख सकते हैं यहाँ पर और कंपेयर भी कर सकते हैं कि कौन से phone की कैमरा इमेजेस आपको ज़्यादा पसंद आ रही हैं। मुझे लगता है कि इस phone का कैमरा भी काफ़ी अच्छा है। बैटरी की बात कर रहे हैं तो 5000 mAh का बैटरी है। यहाँ पर हमें 18 वोल्ट का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट देखने को मिल जाता है। एंड्रॉइड 13 में दोस्तों ये काम कर रहा है। 5G भी इस phone में काफ़ी अच्छे से काम कर लेता है। तो दोस्तों ये भी कंप्लीट पैकेज है Redmi की तरफ से। अगर आप 12,000 रुपये की प्राइस में कोई phone देख रहे हैं तो डेफिनेटली आप इसको भी कंसिडर कर सकते हैं। आज की लिस्ट में आ रहा है दोस्तों नंबर 2 की पोजीशन पर। और बात करते हैं दोस्तों नंबर 1 की, यानी कि विनर की, तो ये आता है Realme की तरफ से। मैं बात कर रहा हूँ Realme Narzo 60X की। दोस्तों उसका एक्चुअल प्राइस होता है करीब 12,999 रुपये, लेकिन इस सेल में दोस्तों ये मिल रहा है लगभग 11,500 रुपये की प्राइस में। वहाँ पर भी अगर आप चाहें तो 750 रुपये का बैंक ऑफर लगा सकते हैं, तो मतलब 10,750 रुपये का प्राइस हो जाता है दोस्तों इस डिवाइस का। और दोस्तों ये इस प्राइस में सबसे अच्छा phone बन जाता है। सबसे पहले आप डिज़ाइन देख सकते हैं। जी हाँ, डेफिनेटली काफ़ी अच्छा डिज़ाइन आपको देखने को मिल जाता है। हालांकि यहाँ पर आपको ग्लास बिल्ड देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन फील वैसा ही है और अच्छी क्वालिटी का मेटल यहाँ पे यूज़ किया गया है। Phone का लुक एंड फील काफ़ी अच्छा है दोस्तों और काफ़ी प्रीमियम भी लगता है इस प्राइस के हिसाब से। अगर मैं बात कर रहा हूँ फ्रंट साइड की, तो यहाँ पर आपको मिलता है 120 हर्ट्ज का स्क्रीन रिफ्रेश रेट। जी हाँ, 120 हर्ट्ज का screen refresh rate IPS panel के साथ में आपको देखने को मिल रहा है। यहाँ पर हमें फुल HD+ का रेजोल्यूशन देखने को मिल जाता है। डिस्प्ले क्वालिटी अच्छा है दोस्तों और ये आपको एक पंच होल डिस्प्ले के साथ में भी देखने को मिल रहा है। तो phone का डिजाइन अच्छा हो गया, phone का डिस्प्ले क्वालिटी भी काफ़ी अच्छा हो गया दोस्तों। बात कर रहे हैं कैमरा की, तो 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर है और ये भी काफ़ी अच्छा परफॉर्म करता है दोस्तों। जैसे कि मैंने आपको ऑलरेडी बताया था कि इसका कंपेरिजन हमने Redmi के 12 5G से किया था, तो कुछ इमेजेस आप यहाँ पे देख सकते हैं और कंपेयर कर सकते हैं कि आपको Redmi 12 5G का इमेजेस ज़्यादा पसंद आ रहा है या फिर Narzo 60X का। अगर मैं बात कर रहा हूँ परफॉर्मेंस के लिए, तो यहाँ पे दिया गया है MediaTek Dimensity 6100 plus chipset, जो कि नो डाउट एक बहुत ही अच्छा चिपसेट है। हालांकि अगर हम इसे कंपेयर करेंगे स्नैपड्रैगन 4 जनरेशन 2 से, तो मैं कहूँगा कि स्नैपड्रैगन 4 जनरेशन 2 थोड़ा सा बेहतर है, वहाँ पे थोड़ा सा और ज़्यादा स्टेबल परफॉर्मेंस आता है दोस्तों। हालांकि ये भी ख़राब नहीं है दोस्तों, काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस हमको दे देता है, लेकिन हाँ अगर हम कंपेयर करेंगे तो थोड़ा सा बेटर आप कह सकते हैं स्नैपड्रैगन 4 जनरेशन 2 हमें देखने को मिल जाता है। बात कर रहे हैं दोस्तों बैटरी की, तो 5000 mAh का बैटरी है। इस phone में हमें 33 वाट का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट भी देखने को मिल रहा है। यह phone काम कर रहा है Realme UI 4.0 version के साथ में, यानी कि Android 13 पे ये बेस है। और इस phone में भी दोस्तों 5G काफ़ी अच्छे से काम करता है। तो हाँ दोस्तों, एक कंप्लीट पैकेज बन जाता है Realme की तरफ से Realme Narzo 60X। और प्राइस को देखते हैं दोस्तों, तो नो डाउट बहुत ही अच्छी वैल्यू लेकर आता है अपने साथ, लगभग 10,800 या फिर आप कह सकते हैं under 11,000 रुपीज़ की प्राइस में दोस्तों ये best phone बन जाता है। और इसलिए दोस्तों आज का इस वीडियो में ये विनर भी होता है और ये आता है दोस्तों नंबर 1 की पोजीशन पर। तो कुल मिलाकर दोस्तों ये थे top 3 best smartphone जो कि आप खरीद सकते हैं under 12,000 रुपीज़ की प्राइस में।
मुझे पूरी उम्मीद है दोस्तों कि इस वीडियो को देखकर आप एक बेहतर डिसीजन ले पाएंगे, इसलिए वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। अगर आप चाहते हैं ऐसे ही और वीडियो देखना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। हम आपसे मिलते हैं अगले ऐसे किसी वीडियो में, तब तक के लिए आपके दिन शुभ रहें। आज का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।